जितने लोगों के पास भी Ration Card है, जितने भी Ration Card धारक हैं, सभी को eKYC करवाने के लिए सरकार ने ऐलान कर दिया है। अगर आप eKYC नहीं करवाते हैं तो आपके मेंबर का यहाँ पे नाम कट जाएगा Ration Card से और उसको राशन कभी मिलने वाला नहीं है। इसलिए गाइस Ration Card को चालू रखने के लिए आपको eKYC करवाना बहुत ही ज़रूरी है। eKYC करवाने के लिए आपको Ration Card डीलर के पास जा करके eKYC करवाना होगा। लेकिन बहुत सारे लोगों के साथ ये प्रॉब्लम आ रही है कि उन्होंने फुल KYC करवा लिया है, अपने डीलर के पास जा करके eKYC करवा लिया है, लेकिन उसे ई पेंडिंग बता रहा है, आपका eKYC Pending बता रहा है। तो बहुत सारे लोग परेशान हो रहे हैं कि हमारे KYC कंप्लीट हो चुकी है तो फिर पेंडिंग क्यों बता रहा है। तो आज की इस video में आप लोगों को डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर ये पेंडिंग क्यों बता रहा है KYC और आखिर ये कब कंप्लीट होगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। बट दोस्तों उससे पहले मेरा नाम जान लीजिए, मेरा नाम है सौदागर और आप देख रहे हैं antarjaal ki duniya यूट्यूब चैनल। चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे स्टेटस को पहले चेक करना होगा कि आपका eKYC Pending बता रहा है या फिर कंप्लीट बता रहा है या फिर वेरीफाइड हो चुका है। उसके लिए गाइज आपको यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करेंगे गाइज आपको यहाँ पे सर्च बार पे टाइप कर लेना है मेरा राशन। जैसे हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं मेरा, उसके बाद यहाँ पे राशन, इतना सा आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने में ये एप्लीकेशन नजर आएगी, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पे अपने मोबाइल फ़ोन में इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर लेने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली ओपन के ऊपर क्लिक कर देना है। ये एप्लीकेशन का फर्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके का नजर आएगा। पहली बार आप इसे लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पे Aadhar card का नंबर डाल करके उसके ऊपर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल करके आप यहाँ पे लॉगिन करना होगा। तो आप यहाँ पे लॉगिन कर लेंगे, क्योंकि मैं आप पिछले video में बता चुका हूँ कि लॉगिन कैसे करना है, आप नहीं जानते तो जाकर के देख सकते हैं। यहाँ पे एम पिन मांगा जा रहा है। एम पिन जब आप यहाँ पे क्रिएट करोगे, क्रिएट किए होंगे पहले से, आप यहाँ पे एम पिन डालेंगे तो दोबारा आपको Aadhar card का नंबर डालने की ज़रूरत नहीं होगी। तो हम यहाँ पे एम पिन डाल चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देंगे। इतना सा करते ही गाइस आपके सामने में नेक्स्ट इंटरफेस खुल करके ओपन हो जाएगा, जो कि यहाँ पे मेरा राशन का फर्स्ट इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे मेरा राशन का लॉगिन जैसे ही करेंगे तो आपको यहाँ पे Ration Card का पूरा का पूरा डिटेल्स दिखाया जाएगा, जिसके भी नाम से Ration Card है। तो यहाँ पे पूरा का पूरा डिटेल्स दिखाए जाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। मैं आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि eKYC आपका यहाँ पे पेंडिंग बता रहा है, फिर वेरीफाइड बता रहा है। तो उसको जानने के लिए आपको यहाँ पे थ्री थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा मैनेज फैमिली डिटेल्स, तो आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इतना सा करते ही क्या आपके सामने में जितने भी मेंबर होंगे आपके Ration Card में वो सारा का सारा मेंबर आपको यहाँ पे दिखाए जाएंगे। बट गाइस यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो रही है कि यहाँ पे देख सकते हो not verified यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, क्योंकि गाइस बहुत सारे लोग KYC यहाँ पे करवा चुके हैं, उसका यहाँ पे not verified लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पे वेरीफाइड लिखा हुआ नहीं आ रहा है, या फिर अप्रूवल नहीं है, कंप्लीट लिखा हुआ नहीं आ रहा है। इसके लिए बहुत ज़्यादा लोग परेशान हो रहे हैं कि हमने KYC करवा चुका है तो फिर ऐसा प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। बट गाइस मैं आप लोगों को बता दूँ, अगर आप डीलर के पास जा करके KYC करवाए हुए हो, एक बार KYC आपको करवाना है, फिंगर दे करके KYC होता है। अगर आपने डीलर के पास जा करके जहाँ से Ration Card उठाते हो वहाँ से जा करके आपने KYC करवा लिया है, जितने भी आपके Ration Card में फैमिली है, सभी का KYC करवा लिया है, तो आपको यहाँ पे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऑनलाइन कहीं से भी KYC करवाए हो, आप सोच रहे हो कि KYC आपका कंप्लीट हो जाएगा, बट गाइस ऐसा होने वाला नहीं है, क्योंकि ऑनलाइन फैसिलिटी नहीं है KYC करवाने का। इसलिए आपको यहाँ पे जहाँ से राशन उठाते हैं वहाँ से डीलर के पास से जाकर के आपको KYC करवाना होगा। अगर आपने डीलर के पास से KYC करवा लिया है तो अगर आपका फिर भी यहाँ पे not verified बता रहा है तो आपको इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका टेंशन यहाँ से ख़त्म हो चुका है। अब आपको KYC भी दोबारा नहीं करवाना है, आपका ये वेरीफाइड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। क्योंकि गाइस ये मेरा राशन एप्लीकेशन जो है कि न्यू अपडेट किया गया है, न्यू लॉन्च किया गया है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग रहा है। ये जो है कि आपका कंप्लीट हो जाएगा, वेरीफाइड यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं है, आपने वेरीफाइड KYC करवा लिया है तो ये एप्लीकेशन की गलती है, ये एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली यहाँ पे वेरीफाइड कर दिया जाएगा। तो इसमें आपको घबराने की कोई दिक्कत नहीं है, आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप समझ ही गए होंगे कि Ration Card में वेरीफाइड क्यों नहीं बता रहा है और not verified क्यों बता रहा है और आपको यहाँ पे वेरीफाइड कैसे होगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में।